दोस्तों, क्या पीसीबी ज़्यादा पैसे लेकर Hybrid Model पर राज़ी हो चुकी है? दोस्तों, मोहसिन नकवी ने जय शाह को Champions Trophy की शराइत बता दी है। हमारी बी टीम ने Zimbabwe की ए टीम को पहले टी ट्वेंटी में हरा दिया, लेकिन वो कैसे आज की वीडियो में बात करते हैं। ओहो दोस्तों, CrickComedy में खुशामदीद। समीक्षा दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर देना और आप सभी को पता वीडियो को मुकम्मल वॉच करना, क्योंकि तीसरा टॉपिक बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। दोस्तों दोस्तों दोस्तों, भाई ये Champions Trophy के हवाले से जो है वो बहुत ही बड़ी बड़ी अपडेट्स आ रही है कि क्या पीसीबी राजी हो चुकी है Hybrid Model पर, क्या पीसीबी ने ज्यादा पैसे लेकर हाँ कर दी है आईसीसी और बीसीसीआई को, या फिर पीसीबी ने बहुत बड़े शराइत रख दिए हैं Hybrid Model के तहत पर। जी हाँ दोस्तों, आपको मैं ये बता दूं कि भैया Champions Trophy जैसा कि आपको पता है कि पाकिस्तान में होना है, लेकिन मुझे नहीं लग रहा कि यार पाकिस्तान में होगा, क्योंकि वाहिद बीसीसीआई है जो कि टांग अड़ा रही है Champions Trophy में। बाकी सारी टीम तो राजी है, बाकी सारे क्रिकेट बोर्ड तो राजी हैं, लेकिन बीसीसीआई क्या कर सकते हैं। अब तो जय शाह भी चेयरमैन बन चुके हैं आईसीसी के। तो पहले तो मुबारकबाद देते हैं कि जय शाह को आईसीसी का चेयरमैन बना दिया, क्योंकि यहाँ पर अब जय शाह के लिए बहुत मुश्किलात खड़ी होने वाली है। अगर वो किसी भी ICC tournament में अपनी टीम को ज्यादा सपोर्ट करेंगे, अगर कुछ ऐसी सिचुएशन होगी तब तमाम क्रिकेट बोर्ड जो है वो जय शाह के खिलाफ हो जाएंगे। लेकिन खैर अभी तो दो दिन हो चुके हैं उन्हें आईसीसी चेयरमैन बनते हुए, लेकिन आगे देखेंगे कि वो किस तरह आईसीसी का रोल निभाते हैं। लेकिन मुद्दा ये नहीं है, मुद्दा ये है कि PCB Hybrid Model पर राजी होने वाली है तो कैसे राजी होगी और उस प्लान को क्या प्लान बनाया है। दोस्तों आप सभी को तो मैंने पहले ही कह दिया कि पीसीबी जो है वो Hybrid Model पर राजी हो जाएगी, क्योंकि बीसीसीआई और आईसीसी ये दोनों हंड्रेड परसेंट कोशिश कर रहे थे कि पीसीबी को हम नीचे गिरा दें, तो उन्होंने ऐसे ही किया और अब बहुत जल्द अनाउंस भी हो जाएगा। लेकिन Hybrid Model पर राजी होने का जो फार्मूला है उसको नाम दिया है फ्रेंडली और फ्यूजन फार्मूला। जी हाँ दोस्तों, आप सभी को मैंने पहले ही बता दिया है कि Hybrid Model के तहत इंडिया के तमाम मैचेस जो है वो भैया Dubai में होंगे, और अगर इंडियन टीम Champions Trophy के फाइनल में पहुंचेगी तो वो अपना फाइनल भी Dubai में खेलेगी। लेकिन अगर इंडियन टीम फाइनल नहीं पहुंचती तो वो फाइनल Champions Trophy का वो लाहौर में होगा। लेकिन दोस्तों मैं आप सभी को बता दूं कि ये फार्मूला जो है वो अगले तीन सालों तक कायम रहेगा। जी हाँ दोस्तों, अब आने वाले तीन सालों में जितने भी मैचेस इंडिया में पाकिस्तान के होंगे या फिर पाकिस्तान में इंडिया के होंगे वो Hybrid Model पर Dubai के मैदान में करवाए जाएंगे और ये कंफर्म भी हो चुका है। और हाँ दोस्तों, जहां तक अगर मोहसिन नकवी ने जय शाह को क्या शराइत बताए तो वो भी आपके सामने मैं बता देता हूं। दोस्तों पहला पॉइंट यही है, best option is hybrid model. जी हाँ दोस्तों, अगर पाकिस्तान में इंडिया के जितने भी मैचेस होंगे तो वो Hybrid Model पर Dubai में होंगे। अगर इंडिया में जितने भी पाकिस्तान के मैचेस होंगे तो वो Hybrid Model के तहत Dubai में ही होंगे। और दूसरे ऑप्शन में ये है कि in future Pakistan team will not travel to India. जी हाँ दोस्तों, फ्यूचर में पाकिस्तान की टीम कभी भी ट्रेवल नहीं करेगी इंडिया। दो हज़ार तेईस के वर्ल्ड कप में तो हमने कर लिया था, क्योंकि उन्होंने हाँ में हाँ मिलाई थी कि हम दो हज़ार पच्चीस की Champions Trophy में आएंगे। तो आप भी पहले वर्ल्ड कप दो हज़ार तेईस।
इसमें आ जाओ। और तीसरा पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, increase revenue from 5.75 to 7.75 in ICC events till 2031। यहाँ पर पीसीबी ने एक बहुत जबरदस्त फैसला लिया और उन्होंने अपनी परसेंटेज रेवेन्यू की वो बढ़ा दी गई है। उन्होंने ये कहा कि हमारी परसेंटेज जो है वो आईसीसी टूर्नामेंट्स में 5.75 से लेकर 2 परसेंटेज मजीद बढ़ा दी जाए, तो वो लोग राजी भी हो चुके हैं इस मामले पर। और ये आने वाले दो सालों तीन सालों तक नहीं बल्कि 2031 तक ये फार्मूला कायम रहेगा। लेकिन अब बहुत से दोस्त नाराज होंगे कि भैया इंडियन टीम पाकिस्तान क्यों नहीं आ रही, तो भैया हम भी नाराज है, लेकिन उनका भी हक बनता है। लेकिन इंडिया में मैचेस होंगे, पाकिस्तान हमारे मुल्क है, तो भैया हमारा भी हक बनता है। हम भी ये कह सकते हैं, हम भी मुद्दा खड़ा कर सकते हैं कि वहां पर सिक्योरिटी मसला है, हमने इंडिया में अपने मैचेस नहीं बल्कि Dubai के मैदान में ही करने हैं। तो मुझे नहीं लग रहा कि 2031 तक ना पाकिस्तान इंडिया जाएगी और ना ही इंडिया पाकिस्तान आएगी। और 2031 के बाद क्या होता है वो तो हम बाद में पता करेंगे। तो दोस्तों इस सवाल से आप भी मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ कि जो मोहसिन नकवी ने तीन शराइत जो है वो आईसीसी बीसीसीआई के सामने रखे, क्या आप लोग राजी हो इस बात पर या फिर नहीं? दोस्तों हमारी बी टीम ने Zimbabwe की ए टीम को बआसानी पहले टी ट्वेंटी में हरा दिया। दोस्तों जैसे कि आप सभी को पता है कि पाकिस्तान और Zimbabwe का पहला टी ट्वेंटी मैच था, जिसमें हमारी टीम Pakistan के सभी नए और यंग खिलाड़ी खेल रहे थे। भैया मोहम्मद रिजवान नहीं था, बाबर आजम नहीं था, शाहीन अफरीदी नहीं था, नसीम शाह नहीं था, तो सलमान अली आगा को कैप्टन बनाया गया। तो दोनों टीमों के दरमियान टॉस होता है और टॉस हमारी टीम Pakistan जीतकर बैटिंग करने का फैसला करती है। और शुरुआत में हमारी बैटिंग बहुत जबरदस्त रही क्योंकि साइम अयूब भी खड़े रहे और हमारे उस्मान खान ने भी बहुत रन बनाए। लेकिन जहां पर अगर डाउट आता है तो वो है हमारा सलमान अली आगा। भाई मेरा नहीं ख्याल कि यार सलमान अली आगा की जगह टी ट्वेंटी में बनती है, क्योंकि फोर्थ नंबर ही बहुत बड़ी प्रॉब्लम होती है और फोर्थ नंबर पर हमें ऐसा प्लेयर चाहिए जो आपको मैचेस जिता कर दे, जैसे कि ऑस्ट्रेलिया के पास मार्कस स्टोइनिस है, ग्लेन मैक्सवेल है, वो भी नंबर फोर पर खेल लेते हैं। इंडिया के पास सूर्या यादव कुमार है, वो भी नंबर फोर पर खेल लेते हैं। रिंकू सिंह है, वो भी नंबर फोर पर खेल लेते हैं। तो ऐसे प्लेयर हमें चाहिए जो कि नंबर फोर पर फिट हो जाए। तो सलमान अली आगा नंबर फोर पर फिट नहीं नजर आते और आज भी उन्होंने 19 बॉलों पे 13 रन बनाए और कोई भी बाउंड्री नहीं लगाई। और जहां तक अगर हम Pakistan की बैटिंग की बात करें तो शुरुआत में अच्छी थी, फिर दरमियान में कम हुई और फिर एंड में जो है वो दोनों ने बहुत जबरदस्त खेला। दोस्तों हमारे तैयब ताहिर ने 39 रन बनाए, वो भी 25 बॉलों पर। जहां तक अगर हम उस्मान खान की बात करें तो उन्होंने भी जबरदस्त पारी खेली है, उन्होंने भी उनतालीस रन बनाए हैं, वो भी 30 बॉलों पर। Pakistan टीम ने 20 ओवर में 165 रन बना लिए थे। तो अब Zimbabwe की बारी आती है और उन्होंने ये टारगेट चेज करना था, लेकिन उनको क्या पता था कि भैया हमारी बैटिंग इतनी स्ट्रॉन्ग नहीं है जितनी हमारी बॉलिंग है। जी हाँ दोस्तों, Zimbabwe की टीम को हमने ऑल आउट कर दिया, वो भी सिर्फ और सिर्फ 108 रन पर, जिसमें हमारे इब्रार अहमद ने एक बार फिर से जबरदस्त बॉलिंग की। भैया तीन ओवर करवाए जिसमें उन्होंने तीन विकेट हासिल किए 28 रन देकर। और जहां तक अगर हम सुफियान मुकीम की बात करें, उन्होंने चार ओवर्स करवाए हैं, तीन विकेट लिए हैं और 20 रन दिए हैं। और हाँ लास्ट में अगर हम बात करें हारिस की तो भैया उन्होंने बहुत बड़ा रिकॉर्ड भी अपने नाम कर लिया। भैया टी ट्वेंटी में सबसे ज्यादा विकेट्स ले चुके हैं Pakistan टीम के लिए और वो पहले नंबर पर आ चुके हैं। भैया दूसरे नंबर पर हमारे शादाब खान बन चुके हैं। दोस्तों Pakistan टीम ने पहला टी ट्वेंटी आसानी से जीत लिया है और अब दूसरा टी ट्वेंटी कल खेला जाएगा और मुझे उम्मीद है कि यार हमारी ये जो यंग टीम है ये Zimbabwe को सीरीज मार देगी और मुझे बहुत खुशी हो जाएगी। तो खैर दोस्तों इस सवाल से आप भी मुझे कमेंट सेक्शन में बता कि पहले टी ट्वेंटी मैच में सबसे बेहतरीन परफॉर्मेंस किसकी रही है। दोस्तों कल के क्विज की जो विनर है जो मैंने क्विज दिया था कि ये कौन सा खिलाड़ी है, तो सभी ने सही जवाब दिया और इस खिलाड़ी का नाम है जॉय रूट। तो वो कौन सी मेरे भाई है जिन्होंने सही जवाब दिया, जिनके नेम जो वो लकी ड्रॉ में से निकले। दोस्तों कल के क्विज की जो पहले विनर है वो है गुलजार, तो गुलजार के लिए भी जबरदस्त क्लैपिंग हो जाओ। जो दूसरे हमारे विनर है वो है यूसुफ, तो यूसुफ के लिए भी जबरदस्त क्लैपिंग हो जाओ। जो थर्ड हमारे विनर है वो है जाकिर, तो जाकिर के लिए भी जबरदस्त क्लैपिंग हो जाए। और फोर्थ हमारे विनर है वो है मोइज, तो मोइज के लिए भी जबरदस्त क्लैपिंग हो जाए। और जो फिफ्थ हमारे विनर है वो है अयूब, तो अयूब के लिए भी जबरदस्त क्लैपिंग हो जाए। जो सिक्स्थ हमारे विनर है वो है अजान, तो अजान के लिए भी जबरदस्त क्लैपिंग हो जाए। जो सेवंथ हमारे विनर है वो है टेक टेस्ट, तो टेक टेस्ट के लिए भी जबरदस्त क्लैपिंग हो जाए। जो एट हमारे विनर है वो है उजैफा, तो उजैफा के लिए भी जबरदस्त क्लैपिंग हो जाए। जो नाइन्थ हमारे विनर है वो है अयान, तो अयान के लिए भी जबरदस्त क्लैपिंग हो जाए। और जो टेंथ हमारे विनर है वो है यासिर, तो यासिर के लिए भी जबरदस्त क्लैपिंग हो जाए। खैर वो मेरे भाई परेशान ना हो जिनके नेम जो वो आज की वीडियो में नहीं लिए गए। भैया आज का जो क्विज है वो इससे भी इजी होने वाला है। मुझे ये बताओ कि यार ये कौन सा खिलाड़ी है, और आप सभी को पता है पार्टिसिपेट करने से पहले वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और फिर कमेंट सेक्शन में इस क्विज का आंसर दे। तो खैर यार मुझे उम्मीद है कि यार आपको अच्छी वीडियो बहुत ही अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी होगी वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मैं मिलूंगा इंशाअल्लाह नेक्स्ट वीडियो में, और नेक्स्ट वीडियो में हम किसी और टॉपिक वाले से बात करेंगे। अपना ख्याल रखो, मेरा भी ख्याल रखो। ओके, अल्लाह हाफिज़।